दोस्तों नमस्कार मैं संजे मग्गू और मौजूद हैं देश रोजाना के डिश्टल मीडिया मंच पर हर्याना विधान सवाज चुनाव परिणाम के बाद अब सरकार बनने की कवायद जो थी वो आज पूरी हो गई हर्याना की सरकार बन गई नायब सिंग सैनी हर्याना के मुख्य मंत्री बन गए और अब सरकार अपने तरीके से काम करना शुरू करेगी इलेक्षन के बाद दो चीजें दोस्तों विशेश होती हैं एक सरकार और एक विपक्ष हर्याना के अंदर जो मेंडेट मिला वो भारती जन्ता पालिटी को मिला सरकार बनाने का 48 विधायक के साथ और कॉंग्रेस को मेंडेट मिला विपक्ष में बैठने का 37 विधायकों के आज भी मैं अगर यह कह दूँ कि जो उनमें जूतियों में डाल बठने की जो प्रथा चली आ रही है या उनका जो क्रिया कलाब कुछ ऐसा बन चुका है वो आज भी लगातार जारी है उससे पहले कॉंग्रेस की जो गुटबाजी है फिर से चरम पर है बुदवार को शाम क वो भुपेंदर सिंग उटा के निवास पर इकठा हुए कॉंग्रेस के नेता जिसमें 16 विधायक थे 37 विधायक है बाकी भी धीरे-धीरे सब अपना स्थान देख रहे होंगे बड़ी बात ही है कि कॉंग्रेस की जो गुटबाजी है यह आखिर खत्म होती क्यों नहीं और किनो घाखी तो कब और कहां कुछ इस विषैपर मैं चरकामें हूँ मेरे साथ मव्जूध है हैं डेविंदर सुर्जेवाला जी गाओं तो बसना बड़ी दूर की बात थी, जो कॉंग्रेस ने हसीन ख्वाब संजोए थे, वो सारे जमीन पर आ गए, सरकार बनाने के ख्वाब देखे हुए थे, मंत्राले तै हो रहे थे, सब कुछ चल रहा था, यानि कि बरात पूरी सजी सजाई तयार घूम रही थी, लेक कर्का का मुगा नहीं मिला, विभष में का नेता चुनना अनको अपना, अब नेता चुनना था, कॉंग्रेस ने अपना, आग कॉंग्रेस को अपना नेता चुनने के लिए भी वह सारी उनके जो, दाव पेच उठापटक वो शुरू हो गई है लोगों में चर्चा है कि आखिरें कॉंग्रेस की जो गुठबाजी है यह कहां खत्म होगी और कब रुकेगी देखिए ऐसा है कि 18 तारिक को कॉंग्रेस विधायक दल्गी बैठक बुलाई गई है उसमें नेता का चैन होगा और समझदारी तो इसी में है कि बैठक के अंदर सब पहलू को देखकर अपने पिछे के कारिये क्लाप और आगे में भविश्य को देखकर पार्टी ऐसे नेतरत सब्सक्राइब का चैन करें जो आगे पार्टी को ले जासको है अब ये बात बिल्कुल सही है कि पार्टी के अंदर इस वकर गुरुप बाजी गुट बाजी जो है वो काफी हावी रही रही राहूल जी ने भी एक बात कही पिछे जब मीटिंग में लीडर जो थे पिछे और प्रदेश अध्यक्स उनके समुख एक बात कही कि परस्नल जो था ना व्यक्तिताओं वो हवी रहा पार्टी की नीतियों के बजए उनका इसारा था कि भी सब जो है इस तरह का माहूल बना और जिसे पार्टी को ये खामियाजा भूतना पड़ा कुछ अतर ये सही है कु में एक ये भी मुद्दा रहा है लोग ये पहले ही कहते थे के भी कांग्रिस तो तो कांग्रिस ही हराती है एक बात वो सही निकली दूसरा ये भी कहते थे अगर ये चुनाव मिल जूल कर लड़ेंगे तो अच्छी बहतरीन परदर्शन होगा और लोग तो कयास लगा रहे पैसर्ट बासर्ट या सतर तक भी सब भरे लगे सुर्जमाला जी लेकिन ये कहते थे अगर नहीं होगा तो ये पचास के शिबट जाएंगे बुत अब वो काफी नीचे आगे उसी का प्रेडाम हुआ कि ये आपस की जो लड़ाई कहिए या आपस का ग्रुप बाजी कहिए ये एक संदेश सी कठे और ना होने का जो मिला उसका प्रभाव अभी आप कह रहे थे कि गुटवाजी और कॉंग्रेस को हराते हैं जी मैं आपकी बात में बात जोड़ता हूं जी कॉंग्रेस को हराती है ये कुई नहीं बात तो मुझे लगता है नहीं ठीक है ये प्राणी प्राणी बात है जब से मुझे तो लगता है जब से मैं देख रहा हूं इनको कॉंग्रेस की पॉलिटिक्स को जी उनीसो सतासी का दोर देखी आप सुर्जेवारा जी उनीसो सतासी में हर्याणा के अंदर मुख्य मंत्री बने चौधरी देवीलाल सरकार बनी चौधरी चौधरी बात करें तो कॉंग्रेस का मैंने एक बार पहली भी बता है इतियास रहा है उनीसो पांच से शुरू हो गांदी जी के समय भी नहीं रुकी आपको यहां का बता रहा हूं कि गांदी जी का नेतर तो पूरे देश को स्विकार था लेकिन उनके समय भी अलग हुआ और जो पर्धान का चुना हुआ था उस वकत तो उसमें भी गुरूप बाजी आई थी सुर्जेवारा जी 2005 में हर्याड़ा में कॉंग्रेस की सरकार बनी जी चौधरी भजनलार और भूपेंदर सिंग उड़्डा थे तब भी 2014 में बीजेपी की सरकार बनी मैं आपको बता रहा हूं 2005, 2014, 2024 में 2005 में जब कॉंग्रेस की सरकार बनी तो उस समय हुद्डा साब का और चौधरी भजनलार के गुठ था जब उनका नेता का चैन होना था तो एंबेलेज कुछ बैठे थे चौधरी भजनलार के या कुछ बैठे थे हुद्डा साब मैं यह कह र कि राहुल गांदी ही बड़े सबसे बड़े सूत्र धार है यह जो उनके पुराने नेता थे मैं आपको अपनी बात मिलाओंगा सुर्जेवरा जी 2005 में जब चला तो उस समय भजनलाल के नेत्रतव में चुना हुआ था भले गोशित नहीं थे वह पर प्रदेश अध्यक्ष सुनिय गांदीजी थी सोनिय गांदीजी ने बना दिया हुड़ा साब को कोई बात नहीं कोई कुछ नहीं सीधा संदेश पैगाम आगया कि हुड़ा नेता होंगे जगड़े हुए विधायकों के अंदर तूट्राक हुई तूटू में हुई गाली गलोच हुआ सब कुछ ह कि 2014 में भी भारती जंता पार्टी की सरकार बनी कोई घोषित नहीं था कुछ भी लगता था कि राम बिला शर्मा बनेंगे हां लोगों को उनका सेनियर्टी को देख आप यह देखिए बीजेपी आला कमान की एक तरफ कॉंग्रेस उस समय आप बिल्कुल सेम कंडिशन है दो 2005 में सेंटर में कॉंग्रेस थी मनमाहन सिंग परदान मंत्री थे और राज माता सोनिया गांधी थी पूरा उनका दबदबा था उसके बाबजूद वो अपने घर को नहीं समाल पाई घर को रड़वाया 2005 में इधर आय तो बीजेपी की सरकारती सेंटर में उन्ही राम बिला होगे कि मैं यूं यू कहिये जिस्कूल का कंस्ट यूं मच्छों में बच्चों में जधा-ा मल निकजी थी उसमें तो कोच द्यृवां लहीं है कि耻 Perhaps बीजेपी का में अट्ली आर्य dw1 में नहीं कि मैं बडी तो जब से नकिरार में होगे जब समर्थं दे दिया चाधरी औ लेकिन उपर से एक ही बात थी उम्प्रकाश चुठाला के साथ देखिए ये गुरुब बाजी हर जेगे है ये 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 आप ये जुठाला नहीं सकते है कि बीजेपी दूद की दुलिया उसमें मैं कहारा हूं गुठादी है एक मिनट सुनिये ना आपकी बात का मैं पूरी विस्तार सी जोब दे रहो मैंने का ना है कि एक उनका हैडमास्टर है उनका संग हम जहां से चलता है हम आदेश हम वो उनका बड़ा एक मजबूत है उसकी स्ट्रीम लाइन है और एक ही लाइन ओफ शुस्वाशवराज जी का अलग धड़ा था राम बिलाज जी का अलग था अब भी 2014 जिकर कर रहे हैं आप राम बिलाज जी का अलग धड़ा था मनोरलाल जी मैं तो सौचेवाणा साब 24 का करना हूं चौबिस में विज मुख्य मंत्री पत के दाविदारी कर रहे थे आज अ उनका संदेश तुहीं गया और इधर कॉंटेश वाले हैं उनका हैड मास्टर मजबूत है वह उस्कूल में डिसिप्लिन होगा जिस स्कूल का हैड मास्टर मजबूत होगा उसमें पूर्णा चाहता हूं कि आप अपने बच्चे को कहा भीजना चाहेंगे पढ़ने के लिए जहां अच्छा माहल होगा जहां अच्छी शिक्षा होगज इसकूल का स्प्केष्णा उच्णा अच्छा देखेंगे तो जनता ने देख लिया और वो फैसला दे पना जी अपने उसकूल में भेज़ दिया जंता ने मैं आपको आपसे कहना चाहाँ आँ कांग्रेस की राय मैं वो शब्द नहीं कहना चाहरा, बुपेंदर सिंग हुडडा ने अभी तक यह नहीं कहा कि कांग्रेस की हार का कारण क्या है, क्या कारण बता रहे हैं, इवियेम, चौधरी उद्यवन कांग्रेस के परदेश अध्यक्ष, खुच चुनाव भार का एविधान सभा का, प्रभारी का एक रॉल होता है, बहुत बड़ा, प्रभारी का मतलब यह होता है, कि वो अगर पार्टी के अंदर 2, 4, 6, 8, कितने भी धड़े हैं, वो सबको साथ लेके चले, उपर तक बात पहुंचाएं, तीन नेता थे कॉंग्रेस पार्टी के, केसी वेनु कोपाल, अगर लगवा दी, तो रो होस्पिटल में जाके अड्मिट हो, जी अब टिकट वित्रण के दौरान में इतना बभंडर हो रहा है, एक विदानसाभा सीट के बरवाला के राम लिवास भोडेला के खिलाफ लोगों ने घिर लिया बावरिया को, एक हजार से ज्यादा लोग थे, रोता हुआ बावरिया, रोते हुए चले गए, उन्होंने आशू भी दिखाए अपने, अब कह रहे हैं कि मुझे प्रबलम किसी के साथ हो सकती है, स्वास्थे किसी का बिगड़ सकता है, मुझे यह नहीं कि वो स्वास्थेन का खराब हुआ, तो बनावरिया, लेकिन बात ही आजाती है कि आपको पार्टी ने लगाया हर्याणा का प्रभारी, कि आप जा करके मिल के सब को चलाओ, जनता ने आपको आशा की किरण दिखाई लोकसभा चुनाओं में, आपने यह समझा कि आप सौधा घर हो गए, दूसरा नाम केसी विडूंगोपाल, पार्टी के राष्टे महमंत्री, देख रहे थे कि कौन जिम कराएगा, कौन साथ जाएगा, कौन क्या करेगा, टिक्टे अच्छा गांधी सेथाूप ने आपी तेखिये, आप ये जरा लंबा विशे हो जाएगा बात śred, यह खामियार ये कमिया एक तरफ नहीं है एक था नहीं है, यह कमिया की तो डोनों तरफ भी. ये ubत है तो बीजेपी की टिकट भी कई बारा ऐसे अब आप देखिए बेरी हलका जेजेपी के जो डिस्टिक प्रिजिडेंट थे अगले शन बदल के वो टिकट दे दिया किसको टेक्चंद शर्मा को करप्षंपाल और दूसरे कितने गंदे नामों से वो स्थानिय जो थे उनको फुगार रहे थे तो यह तो सब चलता है मैं यह चीज और बीच में आप सुनिए टेक्चंद शर्मा की आपने बात कई आपने नाम लिए कुछनपाल गुजरगा जी फिर आपको लिए सलता हूं ओकरद में जस्की बेटवार को टिकेट दिया कॉंग्रस ने ज्यां कुमारी जय चाहरे चारी टिकट अजज को ते ने पढ़ी महां जो अग जो बातें चली चारी इधर अगर टेक्चंद को टिकेट दिया तो कुषणपाल गुजर टेक्चंद शर्मा की वूत रहे धाई में और जनता को क्या संदेश चाहिए सुर्जेबला जी मैं आप से अभी पूछा मैं तो शुरू में कि आप बच्चे को कौन से स्कूल बेजना चाहेंगे जहां पड़ाई अच्छी होगी डिसिप्लिन होगा यहां पे महौल अच्छा होगा वहां पर उसका जनता ने फैसला सवाल उठाया को देवांच जी है आपने भुपंदर उड़ा जी कहां कि वो लोंने दोस्त इवीम को दिया है मैं यह कहता हूं चाहिए यह था कि हमारे जो कांग्रेस प्रदेश अध्यक्स थे उनको नीजित जुम्यवारी लेते हुए यह कहना चाहिए था इस हार की जुम मंत्री प्रभारी जो भी होते हैं वो कहते हैं कि मैं इसका नैतिक जुम्यवारी मेरी मेरी है पार्टी उनको अलग करे ना करे वो अलग है और मैं पेश्क्राश करता हूं इस्तीफे की उनका एक दाइत्तव साइगी होता रहा है यह चाहिए था अगर अब 18 तारी को और यहारने के लिए अच्छा स्कूल अच्छा प्रिंसीपल अच्छा अध्मसुयर्य अच्छा डिसीप्ले सारी बाते की कॉंगर्स पार्टी को जनता नेमेंडेट दिया किह विबक्ष में बैठी है जी हम जनता का मेंडेट है कि आप बर्च्छ पीक्ष जन्गुर तो हो तो सबसे बड़ी बते को सबसाल पड़ी है कि मेरे घुटको मिले है कि यह चाहना तो हमेशा बनी रही कि आगे भी बनी रहेगी सवाल यह आता है कि इन बातों का जो है परभाव वो कब और कीतना पड़ता है वो देखने की बात इस वकद ज्यादा जुरुत पार्टी को संग्रेट होने की जादा है कॉंग्रेस को और इन चोटी बातों को तो देखिए इन से उपर उठ करके आपको करना पड़ेगा तब जागर के आप जनता के बीच में जा पाए और वरना तो वही बात है जो शुरू में वा कि आप इस तरह लड़ते रहेंगे और यह करेंगे तो लोग तो खिली उडाएं राजिस्थान चत्यसगड यह चुना हुए थे चत्यसगड और मद्यपरदेश को ले करके स्थिति यह थी तमाम जो पीनियन आते थे क्यों आते थे कॉंग्रेस की बन सकती है बाद में कॉंग्रेस की सरकार दोनों स्टेटों में नहीं बनी बुरी हालत हो गई जी मद्यपर प्रदेश के अंदर तो कमलनाथ और कमलनाथ के पुत्र और उनकी टीम बात यह चली कि जैसे हर्याणाम बात चलती थी सर्जेवला जी कि एक गुट नहीं चाहता कि 46-47 से ज्यादा में ले आ जाएं ताकि बात बनी अब बात आई मद्यपरदेश के अंदर भी कहते थे कि कम यह चाहते है कि भी पंदर उड़ा जी नहीं चाहते है कि पंधालिस या 50 से उपर मेले आये कहीं ऐसा ना हो के हाकमान मुझे अन्हां मुझे कोंगरेंस के अदेश के अंदर कोई गांदी को इसा कोई नहीं होता, यह तो सिर फ महुल को देखकर के बातों में से बात राथ इ तोटे में जोनलट बजता है यानि जब आप हानी होती है जब नुकसान होता है तो आप को और ज्यादा चांसित बन जाते हैं अब एक बड़ा पराणा है कि राजा हरिश्चंद्र जब वो थे वो अपनी हर बात में ठीक थे सही थे जब हर दा उल्टा पड़ता रहा हूं और वो एक इतियास बन गया था तो यह तो जब ऐसे वक्त तो नहीं बन अंग्रेज आए भो भी चले गए और गुपतकाल भी था मोर्ये वंस भी था घर दिर तो कोई भी नहीं है समय होता है जह जाने कितने नेता आये और चले गए उनका कुछ देगे कुछ छोड़ गए चली अंतिम सवर क्या लगता है कॉंग्रस विधायक दलका नेता कुभी करने तक कौन बनेगा देखिए वैसे मेरे हिसाब से तो वबंदर उड़ा जी को ही रखना चाहिए ज्यादा विधायक उनके पक्ष में हैं और ठीक है गलतियां है सारी बाते हैं उनको भी सबक लेना चाहिए सब को साथ लेके चलने और जहां तक जिकर चलना है कि कॉंग्र सब्सक्राइब करें तो अपने सर्वाइबल के लिए तो सुर्जेवारा जी कहना है कि अगर कॉंग्रेस बेस्ट ऑप्शन के लिए 2029 के अगर को तयारी करनी है तो कुमारी सेलजा और भुपेंदर सिंग उड़्डा ये दोनों नेत्रतर समालें और दोनों मिल करके चलें आप हमारी बास से कितना सहमत है कमेंट्स बॉक्स में जरूर पताएं जुड़े रहे हमारे साथ देखते रहें देश रोजा करना का यूट्यूब चानल सब्सक्राइब कीजिए साथ ही तेश रोजाना की खबरे सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन